स्वागत है सभी क्यूरियस माइंड्स का Jani Nature Curiosity के इस नए वीडियो में। आज हमारे सामने एक बहुत ही खूबसूरत Spiky और Spooky सा स्पाइडर है और बहुत ज़्यादा कॉमन स्पाइडर है, लेकिन क्योंकि ये गार्डन्स में, प्लांट्स में, घास में रहता है तो कम दिखाई देता है। तो आज इसके बारे में बातें करेंगे, इस स्पीसीज़ को समझेंगे, इस जीनस को समझेंगे, इस फैमिली को समझेंगे, जिसका साइंटिफिक नाम है ऑक्सियोपिस, और इसको, इसको साइंटिफिक, जो प्रेफर्ड साइंटिफिक नाम है इसका वो है Oxyopes Latreille, और इसको कॉमनली हम लोग lynx spider बोलते हैं। लिंक्स एक वाइल्ड बिल्ली की प्रजाति है, क्योंकि ये स्पाइडर बिल्ली की तरह झपट्टा मारता है, तेज़ी से भागकर अपने शिकार को पकड़ता है, इसलिए इसको कॉमनली lynx spider भी बोलते हैं। यानी कि ये जीनस ऑक्सियोपिस जीनस का मेंबर है और ऑक्सियोपिस स्पीसीज है। मोस्ट लाइकली ये जो स्पेसिमेन हम देख रहे हैं ये मेल है, ये एक Garden spider है। और आप मुझे जैसे मुझे ये सुबह के वक्त जो मॉर्निंग लाइट होती है सूरज की, उसमें basking करते हुए मिला था, आपको भी शायद इस प्रकार से ये मिल सकता है। इसके, अ, ऑक्सियोपिस की कई सारी स्पीसीज इंडिया में पाई जाती है, तो स्पीसीज लेवल पर बहुत ज़्यादा सिमिलैरिटीज़ होती है, एक जैसे दिखाई देते हैं, लेकिन वेरिएशंस ऑफ कोर्स एक एक्सपर्ट आपको तुरंत स्पीसीज लेवल पे आइडेंटिफाई कर सकता है। कुछ कॉमन स्पीसीज की नाम बताऊँ तो मैं आपको Oxyopes javanus है, स्ट्राइप्ड lynx spider जिसको Oxyopes salticus कहते हैं, Oxyopes, uh, Lean lynx spider भी है जिसका साइंटिफिक नाम है Oxyopes macilentus। तो बहुत सारी स्पीसीज होती है जो इंडिया में भी पाई जाती है। और अगर हम इस फैमिली की बात करें, ये जो lynx spider की फैमिली है जिसका, अ, नाम है Oxyopidae फैमिली, ये जो lynx spider जीनस ऑक्सियोपिस है इसको एस्टैब्लिश किया था लेट्रिएले ये उन 1804 में, और 1804 से एक टाइप स्पीसीज के तौर पर इसको एस्टैब्लिश किया जा चुका है। ये जो जीनस है इसको थरोली रिव्यू भी किया जा चुका है अकॉर्डिंग टू, अ, जियोग्राफिकली। और, अ, फैमिली Oxyopidae में हम देखेंगे कि एक एंटीरियर मीडियन आइज जो कि रेल-, बहुत रिलेटिवली छोटी होती है, दूसरी छः आंखें hexagonal पैटर्न में होती है, और बहुत सारे इसके ऐसे डिस्टिंग्विशिंग फीचर्स है जिसको मैं लिस्ट कर दूंगा। ऑक्सियोपिस स्पीसीज जो है एक डायरल hunting spider है जो कि किसी भी प्रकार का वेब तैयार नहीं करते हैं, और ये एक्टिव होते हैं स्टेम्स में, फोलिएज में, छोटे shrubs, plants, pine trees, ऐसे प्लांट्स में, टेम्परेट कंट्रीज़ में और ट्रॉपिक्स में इनको हम देखेंगे अबेंडेंटली राइस इकोसिस्टम्स में। ऐसे क्रॉप्स जो राइस के पहले या बाद में लगाए जाते हैं, जैसे कि मेज, कॉटन, सोयाबीन, मूंग, bean, wheat, sweet potato, vegetables.
फीमेल्स जो है अपने अंडे को, अपने एग ककून को गार्ड करती है, जो कि वाइट या लाइट ब्राउन कलर के होते हैं और जो कि ड्राइड लीव्स, फ्लावर्स या घासेस पर, जो घास होती है उस पर ये रिलीज़ करते हैं। इंडिविजुअल एग ककून में अड़सठ से 120 अंडे होते हैं, जो कि 1.5 वीक्स में हैच होते हैं। ये जो मेंबर होते हैं ऑक्सो Oxyopidae फैमिली के, इनमें हम देखते हैं कि स्पाइनी, ये एक spiny legged hunting spiders होते हैं, जो कि केपेबल होते हैं बहुत तेज़ दौड़ने में और जंप करने में अपने शिकार पर एक वाइल्ड कैट, एक वाइल्ड जंगली बिल्ली की तरह, इसीलिए इनको lynx spider भी कहते हैं। इनके अगर हम देखें तो आठ आँखों का अरेंजमेंट hexagonal शेप में हमको दिखाई देता है और एक वाइड clypeus और प्रोमिनेंट स्पाइन्स हमको दिखाई देते हैं पूरे सारे पैरों पर, और एक जनरल आइडेंटिफाइंग फीचर है इस फैमिली का। टैक्सोनॉमी ट्री कुछ इस तरीके से है। Lynx spiders जो है ये मेंबर है family Oxyopidae फैमिली, और ये hunting spiders होते हैं जो ज़्यादातर समय अपना plants पर, फ्लावर्स पर, shrubs पर बिताते हैं। और एटलीस्ट इनमें एक स्पीसीज़ है ऐसी आइडेंटिफाई की गई है जो कि सोशल बिहेवियर डिस्प्ले करती है। स्मॉल टू मीडियम होती है साइज़ में, और कुछ जो ऑक्यूपाई करते हैं फ्लावर्स में और इंतज़ार करते हैं जो भी पॉलिनेटिंग इंसेक्ट्स उन फ्लावर पर विजिट करते हैं उनका, और प्लांट के स्टॉक पर, बार्क पर ये वेट करते हैं अपने शिकार का। ये जो Oxyopidae फैमिली है, इनको अगर हम देखें तो इनकी एक बहुत कीन आईसाइट होती है, जिससे ये अपने शिकार को स्टॉक करते हैं, चेस करते हैं, एम्बुश करते हैं और अवॉइड करते हैं अपने खुद के प्रेडेटर्स को। छः उनमें, इनकी आठ में से छः आंखें इस तरीके से एक हेक्सागोन पैटर्न में अरेंज्ड होती है। एक कैरेक्टरिस्टिक है जो इनको आइडेंटिफाई करने में मदद करता है Oxyopidae फैमिली के मेंबर्स को। अगर हम देखें तो दूसरे दो आंखें जो है वो छोटी होती है और वो सिचुएटेड होती है इन छः आंखों के नीचे, आगे या नीचे। ये जो ऑक्सो, Oxyopidae फैमिली है, इनमें हम देखते हैं spiny लेग्स है और बहुत सारी स्पीसीज में ये जो लेग्स होते हैं वो स्पाइन से पूरी तरीके से ऑगमेंटेड होते हैं और इनको ये इस्तेमाल करते हैं एक कैचिंग बास्केट की तरह फ्लाइंग इंसेक्ट्स को ट्रैप करने के लिए। Oxyopes जो है ये बहुत अबंडेंट है और important agricultural biological control agent की तरह काम करते हैं। इसी, इसके लिए इसका, इनका बहुत एक इंपॉर्टेंट इकोलॉजिकल रोल है जिसमें ये इंसेक्ट की पॉपुलेशन को कंट्रोल में रखने के लिए बहुत उपयोगी साबित होते हैं। ख़ास तौर पर ऐसे इंसेक्ट्स जो कि हम जिनको पेस्ट मानते हैं, एग्रीकल्चरल पेस्ट मानते हैं, उनको, उनकी पॉपुलेशन को कंट्रोल में रखने का ये काम करते हैं। इसीलिए हमको, हम इनको एक helpful spider, useful, beneficial spider भी बोल सकते हैं। तो एक बात तो समझ में आ गई कि जितनी भी ये ऑक्सियोपिस स्पीसीज होती है, जिनको lynx spider बोलते हैं, Oxyopidae फैमिली के अंदर, ये बहुत आसानी से हम इनको रिकग्नाइज कर सकते हैं। इनकी जो छः बड़ी आंखें होती है, अरेंज्ड होती है हेक्सागोनली उनके सर के टॉप पर, इनसे हम इनको आइडेंटिफाई कर सकते हैं। और एक ख़ास बात जो एक कैरेक्टरिस्टिक दिखाई देता है वो है पेडीपैल्प्स, जो कि इनके आगे के माउथ पार्ट की ओर मौजूद होते हैं। मेल स्पाइडर्स जो है पेडीपैल्प्स का इस्तेमाल करते हैं मेटिंग के लिए। मेल स्पाइडर्स जो है स, कुछ सिल्क तैयार करते हैं और उस सिल्क में स्पर्म को रखते हैं और फिर पेडीपैल्प्स को इन स्पर्म अपने पेडीपैल्प्स को इन स्पर्म में डालते हैं। पेडीपैल्प्स फिर उन स्पर्म्स को होल्ड करता है और फिर ये स्पाइडर इसको यूज़ करता है मेटिंग के लिए फीमेल में, और फीमेल के साथ जब वो मेटिंग करता है। ये जो पेडीपैल्प्स होते हैं ये असल में एक लेग लाइक अपेंडेजेस होते हैं जो इनके स्पाइडर के माउथ पार्ट की ओर लोकेटेड होते हैं। और lynx spider जो है पेडीपैल्प्स एक मॉडिफाइड ऑर्गन की तरह की तरह यूज़ करते हैं, एक स्पेशलाइज्ड स्ट्रक्चर की तरह यूज़ करते हैं सेंसरी परसेप्शन के लिए, प्रे को मैनिपुलेट करने के लिए एक क्रूशियल रोल प्ले करता है, इनकी मदद करता है कैप्चर करने में और फीड करने में। अगर हम इनके शिकार को देखें तो ऑक्सियोपिस जो है ये कॉटन फील्ड में अगर हम एक रिसर्च में पता चला कि ये 46 स्पीसीज ऑफ इंसेक्ट का शिकार करते हैं, जिसमें तेईस स्पीसीज ऑफ हेमिप्टेरा, नौ स्पीसीज लेपिडोप्टेरा की, छः स्पीसीज डिप्टेरा की, तीन ऑर्थोप्टेरा की, दो कोलियोप्टेरा की और एक स्पीसीज ईच ऑफ थाइसेनोप्टेरा और न्यूरोप्टेरा, ऐसा रिसर्च में पता चला है। और ऑक्सियोपिस जो है इनको ऐसे भी देखा जाता है कि ये लेपिडोप्टेरन के लार्वा जो होते हैं उस पर भी फीड करते हैं और ट्रॉप ये leaf hoppers, plant hoppers, maggot, case worm, stem borers, इन सभी का शिकार करते हैं। ये बहुत सिग्निफिकेंट रोल प्ले करते हैं राइस इंसेक्ट, जो राइस के पेस्ट इंसेक्ट्स होते हैं उनकी पॉपुलेशन को कम करने में। तो एक पोटेंशियल है, इनको हम एक्सप्लॉइट कर सकते हैं बायो कंट्रोल एजेंट की तरह। और इनका जो वेनम होता है वो भी बहुत ज़्यादा मेडिसिनल इंपॉर्टेंस का है, क्योंकि ये कैल्शियम आयन चैनल्स के को ब्लॉक करने में मदद करता है।